नमस्कार साथियों, In Depth कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे Xi jinping की और China की। अभी बीजिंग में आने वाले 16 अक्टूबर को National Congress की मीटिंग होने वाली है, जो कि China में सत्ता निर्धारित करने के लिए सबसे अहम एक ऑर्गन माना जाता है। तो उसकी मीटिंग है 20वीं, ये राष्ट्रीय मीटिंग होने वाली है चीन में, 16 अक्टूबर को बीजिंग में आयोजित की जाएगी। तो उससे बीजिंग का, उससे China का, उससे China के सत्तावादी रुख का और उसकी राजनीति का निर्धारण होने वाला है। तो इस करके बहुत अहम हो जाती है। हम इसके बहुत सारे जो पक्ष हैं उनको देखेंगे आज के सेशन में। चर्चा के बिंदु हमारे रहेंगे कि ये है क्या National Congress, दरअसल है क्या, कैसे काम करती है, कैसे बनती है, कौन लोग चुनते हैं, और चीन का जो राजनीतिक ढांचा है वो दरअसल है क्या, कैसे बनता है, कैसे वहाँ चुनाव होते हैं, कैसे लोग चुने जाते हैं, Xi jinping जैसे चुने गए वो क्या तरीका होता है, क्योंकि प्रत्यक्ष चुनाव वहाँ हमारे तरीके से नहीं होते जैसा हम जानते हैं या हम अमेरिका में जानते हैं या लोकतांत्रिक तरीके से दूसरे देशों में जैसा हम मानते हैं वैसे नहीं होते हैं। तो क्या राजनीतिक ढांचा है चीन का, इस पर बात करेंगे। फिर Xi jinping की नीतियां देखेंगे। अभी Xi jinping के बारे में ऐसा कहा जा रहा है कि जो दो टर्म का जो एक President बन गया था China में कि आप दो टर्म से ज़्यादा इलेक्ट नहीं हो सकते एज अ President, वो 2018 में जब Xi jinping ने हटाया था स्टैंडिंग कमेटी पॉलिट ब्यूरो के निर्देश के अनुसार, तब ये कहा जा रहा था कि Xi jinping तीसरा कार्यकाल करने जा रहे हैं, मांगने जा रहे हैं, लेकिन क्या वाकई ऐसा है? तो वो अभी इस Congress में डिसाइड होने वाला है जो 16 तारीख को होने वाली है। इसके बाद चीन की जो नीतियां हैं, कैसी नीतियां रही हैं चीन की पूरे विश्व के प्रति, और Xi jinping का क्या रुख रहा है पूरे इस प्रकरण में, और चीन में सत्तावादिता किस प्रकार से हावी है, उसकी चर्चा करेंगे। उसको बदलने के लिए ये Congress किस प्रकार कार्य कर सकती है उसकी चर्चा करेंगे। तो मुख्य तौर पर अगर कहें तो National Congress का आने वाले दिनों में इस विश्व पर, हम पर और उसके पड़ोसी देशों पर और यूएस के साथ और अन्य जो मेजर कंट्रीज हैं उनके साथ रिश्तों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, वो इससे बहुत ज़्यादा निर्धारित होने वाला है, इस Congress से निर्धारित होने वाला है। हमारी खबर है कि Xi jinping ने कैसे पावर एक्यूमुलेट करी और कैसे वो तीसरे टर्म के लिए जाना चाह रहे हैं, कैसे उनको तीसरा कार्यकाल मिलने वाला है जो National Congress डिसाइड करने वाली है 16 तारीख को। सबसे पहले समझेंगे कि National Congress दरअसल है क्या। National Congress को समझने के लिए हमें सबसे पहले China का जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है उसको समझना पड़ेगा कि China में पॉलिटिक्स काम कैसे करती है। आपको मैं साथ-साथ ये भी बताते चलूँगा कि आप इसके डेरिवेशंस इंडियन सेटिंग्स में कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं कि india के हिसाब से China की पॉलिसीज और india के हिसाब से China का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर कैसे समान है और कैसे भिन्न है, उनका हम कंपैरिजन एक करते चलेंगे। तो National Congress क्या है, बनती कैसे है, इसको देखते हैं। सबसे पहले भारत में अगर देखें तो भारत में सबसे पहले नीचे वाले स्तर, ऊपर से शुरू करते हैं।
ऊपर प्रधानमंत्री होते हैं या कहें कि राष्ट्रपति होते हैं जो राष्ट्राध्यक्ष होते हैं, उसके बाद प्रधानमंत्री होते हैं, उसके बाद कैबिनेट होती है, उसके बाद राज्य मंत्री होते हैं, राज्य सरकारें होती हैं, और फिर जो हमारा ग्रामीण जो सिस्टम है वो शुरू हो जाता है, जिसमें तीन स्तर हमने सत्ता के बताए हैं। पहला जिला स्तर पर, उसके बाद ब्लॉक स्तर पर और पंचायत स्तर पर। तो ये भारत का राजनीतिक ढांचा है, ऐसे भारत का राजनीतिक ढांचा काम करता है, लेकिन China का इससे अलग काम करता है। China में प्रत्यक्ष चुनाव की कोई अवधारणा नहीं है जिस तरीके से भारत में है वैसे। China में सिर्फ लोकल लेवल पर चुनाव होते हैं, यानी कि इस स्तर पर चुनाव होते हैं जो पंचायत के स्तर पर हम बोल सकते हैं, गांव के स्तर पर हम बोल सकते हैं। और गांव के स्तर पर भी ऐसा कहा जाता है कि जो Communist Party of China है, जो सिंगल पार्टी रूल है, जैसा हम आगे बात करेंगे कि China में वन पार्टी रूल है, एक व्यक्ति का शासन प्रैक्टिकली है, ऑफिशियली नहीं है, संवैधानिक तौर पर नहीं है। तो भारत में जैसे लोकल लेवल पर चुनाव होते हैं, वैसे प्रत्यक्ष चुनाव सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के जरिए सिर्फ लोकल लेवल पर होते हैं। और China में सात लोकल स्तर हैं, जैसे भारत में तीन हैं वैसे चीन में सात हैं। उसमें विलेजेस जो है वो सबसे बड़ा इलेक्टोरल कॉलेज है, उसके बाद प्रोविंसेस आ जाते हैं या कहें कि टाउन आ जाते हैं, प्रोविंसेस आ जाते हैं और इस तरीके से अन्य ऊपर चलते जाते हैं। तो विलेज की हम बात करेंगे क्योंकि विलेज ही वो जरिया है, विलेज ही वो साधन है जहां से ये सारे लोग चुन करके आते हैं और फिर इनका अप्रत्यक्ष रूप से उठान पार्टी में होता रहता है, फिर वो Communist Party of China के सदस्य बन जाते हैं या अन्य किसी पार्टी के सदस्य हैं। जो आठ पार्टियां जिनका हम आगे जिक्र करने वाले हैं, आठ पार्टियों में से या तो वो किसी एक के सदस्य होते हैं या Communist Party of China को डायरेक्टली सपोर्ट करते हैं। और China में ये बात आप मान लीजिए कि अगर आप Communist Party of China को फेवर या उसके अगेंस्ट में बोलते हैं तो अगेंस्ट में बोलेंगे तो आपको बैन कर देंगे। जैसे बहुत सारे लोगों को, बहुत सारी पार्टीज को कर दिया, जैसे Marxist Leninist Communist Party of China एक पार्टी थी जिसको बैन कर दिया गया, और भी बहुत सारी अन्य पार्टियां हैं। तो हम बात कर रहे थे आ, हमारे इलेक्टोरल कॉलेज की। तो ये मान लीजिए कि China में सात तरीके पे, सात स्तरों पर जो लोकल गवर्नमेंट है वो फैली हुई है। सबसे पहले विलेजेस आते हैं, तो विलेजेस में डायरेक्ट चुनाव होते हैं। हालांकि Communist Party of China वहाँ भी अपने लोगों को घुसाने का प्रयास करती है, जो उनके आइडियोलॉजी से जुड़े होते हैं उनको ही यहाँ पर खड़े होने के लिए या इलेक्शन में लड़ने के लिए बोला जाता है या समर्थन दिया जाता है। तो यहाँ से जो लोग चुने जाएंगे, जो विलेजेस से चुने जाएंगे, वो जो ये Congress होने वाली है National Congress, उसका चुनाव करते हैं। और जो National Congress होती है, ये लोग जो चुने जाएंगे सारे, देखिए सामान्य सत्ता वही है जैसा india में है, यहाँ पर लोकल गवर्नेंस है, विलेजेस में अपना शासन लोग चलाते हैं जैसे india में चलाते हैं, कमोबेश कुछ परिवर्तनों के साथ वैसा ही ये लोग जो जाते हैं, ये लोग National Congress को चुनते हैं। इसके बाद जो National Congress है, यहाँ अलग से इसको लिखते हैं, आप इसको ऐसे समझिए कि सबसे पहले गांव आ गए, सबसे पहले गांव आ गए, उसके बाद ये जो गांव के होते हैं, ये गांव वाले जो चयनित जो प्रतिनिधि होते हैं वो आगे चल के यहाँ चुनाव करेंगे National Congress का, और National Congress आगे चल के, तो ये लोग National Congress का चुनाव करते हैं। National Congress आगे चल के जो स्टेट कमेटी जो है, या जिसको सेंट्रल कमेटी भी बोला जाता है, उसका चुनाव करते हैं ऑफ Communist Party, जो central committee of Communist Party है उसका चुनाव करते हैं। और ये जो सेंट्रल कमेटी है ये पॉलिट ब्यूरो का चुनाव करती है। पॉलिट ब्यूरो आपने बहुत सुना होगा, हर जो कम्युनिस्ट स्टेट्स हैं या जहाँ पे कम्युनिस्ट सरकारें हैं वहाँ पर आपने ये नाम बहुत सुना होगा। तो पॉलिट ब्यूरो जो है वो बहुत पावरफुल बॉडी होती है, लेकिन उससे भी ज़्यादा पावरफुल बॉडी स्टैंडिंग कमेटी होती है, क्योंकि वो ज़्यादातर ऐसा कहा जाता है कि जो जनरल सेक्रेटरी है, जो सबसे बड़ा पद होता है Communist Party में, उसके लॉयलिस्ट ये लोग होते हैं और पॉलिट ब्यूरो के ऊपर होती है। ये सिर्फ China में लेकिन होता है, जो पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी है, जो पॉलिट ब्यूरो है, इसमें करीब 25 मेंबर्स होते हैं, सेंट्रल कमेटी में करीब 300 मेंबर्स होते हैं। और ये जो National Congress है, जो कि अभी जिसका जिक्र करेंगे, जो कि होने वाली है, उसमें करीब 2600 रफली इतने मेंबर्स होते हैं। और पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी में 7 से 9 तक मेंबर्स हो सकते हैं। और पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी जो है वो कैबिनेट के तरीके से काम करती है, जैसे india में कैबिनेट है, जितने मिनिस्टर्स होते हैं, तो पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी जो है वो सारे पावर्स एक्सरसाइज करती है जो पॉलिट ब्यूरो उनको देता है और जनरल सेक्रेटरी के द्वारा जो प्रदान की जाती हैं। इसके बाद जो ये पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी है जो केवल China में है, वो अपने जनरल सेक्रेटरी का चुनाव करती है। तो जनरल सेक्रेटरी, उसके बाद पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी, उसके बाद सेंट्रल कमेटी, उसके नीचे National Congress और उसके नीचे जो है वो गांव के स्तर पर जो लोकल गवर्नमेंट है वो सरकारें काम करती हैं। तो ये China का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है, ऐसे China का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर काम करता है। अब आप समझ गए होंगे कि National Congress कहाँ है, ये लोग कहाँ से आते हैं। और National Congress जो है, National Congress by the way जो पॉलिसीज होती हैं उनका निर्धारण भी करती है। अब आगे बात करते हैं, अब बात करेंगे कि ये जो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China है इसमें Communist Party और उसके एकाधिकार की शुरुआत कहाँ से होती है। तो आप जानते हैं China का इतिहास, आपने मुझे अंदाज़ा है कि पढ़ा होगा, ठीक ठाक पढ़ा होगा। आपको ये भी ज्ञान होगा कि China में सिविल वॉर के टाइम पे माओ त्से तुंग या जिन्हें माओ ज़ेदांग ज़ेदोंग माफ़ कीजिएगा बोला जाता है, वो बहुत पावरफुल थे। तो 1949 में में माओ त्से तुंग या माओ ज़ेदोंग ने Chinese Communist Party, जिसे सीसीपी बोला जाता है, उसका गठन किया था और ये मार्क्सवादी लेनिनवादी विचारधारा पर आधारित है। इसका क्या मतलब है? मार्क्सवादी लेनिनवादी विचारधारा पर आधारित है। मार्क्स ने कहा था, आप जानते हैं कार्ल मार्क्स ने जो कहा था कि हैव्स हैं और हैव नॉट्स हैं। हैव के, हैव्स के पास बहुत सारे संसाधन हैं, वो संसाधनों पर कब्जा करते हैं और हैव नॉट्स के पास कंपेरेटिवली कम संसाधन है। तो क्या करना होगा कि हैव्स को इकट्ठे होकर क्रांति करनी होगी, हिंसा का प्रयोग करना होगा, जिसके बाद Communism या कहें कि साम्यवाद आएगा जिसके अंतिम परिणति के तौर पर, और वहाँ स्टेट की आवश्यकता नहीं होगी, वहाँ आपको स्टेट नहीं चाहिए होगा। जो गांधी का भी मानना था कि स्टेटलेस सोसाइटी होनी चाहिए, लेकिन गांधी का अलग विचारों में था और मार्क्स और इनका अलग विचारों में था। तो इसमें इन्होंने कहा कि नहीं, स्टेट होना चाहिए और स्टेट होना चाहिए प्रोलेटेरिएट का, यानी कि जो सर्वहारा है उसकी सत्ता होनी चाहिए, उसकी तानाशाही होनी चाहिए, उसकी डिक्टेटरशिप होनी चाहिए। ये मानना था माओ का भी और लेनिन का भी। तो इन्होंने इसी विचार पर अपनी पार्टी बनाई। पार्टी में वन पार्टी रूल रखा कि Communist Party of China होगी या Chinese Communist Party होगी, उसके अलावा कोई नहीं होगा। China में भी ऐसा ही था, लेकिन आठ पार्टियां और थी। अब ऐसा माना जाता है कि जो अन्य आठ पार्टियां हैं उनको इनकी सुप्रीमेसी में रहना पड़ता है, यानी कि अगर आप Communist Party of China को नहीं मानते हैं तो आप China में शायद पॉलिटिकली उतना एक्टिव नहीं हो सकते। हालांकि ऐसा माना गया कि जब आप एक पार्टी की सत्ता को स्वीकार करते हैं तो पार्टी में एक नेता बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, तो आपको उस पावरफुल नेता की भी उतनी ही माननी पड़ेगी जितनी आप पार्टी की मानते हैं। लेकिन जो ऑफिशियली और जो अडॉप्टेड प्रिंसिपल है उसके आधार पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। Xi Jinping Communist Party of China नहीं है, आधिकारिक तौर पर हैं और प्रैक्टिकली भी हैं, लेकिन इनके वैचारिक तौर पर नहीं है। ऐसा नहीं होना चाहिए, ये इनके विचार कहते हैं। लेकिन आज ये बन गया है कि Xi jinping पार्टी भी है, Xi jinping देश भी है, Xi jinping सब कुछ China के लिए बन बैठे हैं, ऐसा हो गया है। तो आप National Congress समझ गए होंगे कि National Congress है क्या, इसकी मीटिंग कहाँ होने वाली है, कब होने वाली है, क्या डिसाइड करने वाली है और Xi jinping को आगे कैसे कम या ज़्यादा पावरफुल ये कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल जो सत्ता है वो Xi jinping के हाथों में है, लेकिन Xi jinping को जब 2007 में पॉलिट ब्यूरो में आगे बढ़ाया गया था, प्रमोट किया गया था, तो ऐसा माना जाता था कि Xi jinping लिबरल स्टैंड रखते हैं। जैसे ये वही केस है जो इंदिरा गांधी के साथ भारत में हुआ था। आप इसको कनेक्ट ज़्यादा कर पाएंगे कि इंदिरा गांधी जी को गूंगी गुड़िया कुछ लोग बोलते थे, या जो उनका एक अलग धड़ा था Congress का वो बोलता था, तो उन्हें लगता था कि ये सेफ कैंडिडेट हैं। ठीक उसी प्रकार से पॉलिट ब्यूरो को भी लगता था कि Xi Jinping is a safe candidate, हम उस पर बेट कर सकते हैं क्योंकि वो आसानी से शायद हमारी पॉलिसीज को लागू करवा सकेंगे और वो थोड़े से लिबरल हैं। लेकिन over a period of time Xi Jinping बदलते गए, Xi jinping ज़्यादा अथॉरिटेरियन होते गए, सत्तावादी होते गए। वो Congress पर भी अपनी पार्टी पर भी, अपने मिलिट्री पर भी और अपने देशवासियों पर भी एक तरीके से कंट्रोल करना चाहते थे डिक्टेटरशिप के ज़रिए। लेकिन जब 2007 में उन्हें प्रमोट किया गया, तब ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। तो इस Congress में चाहते हैं Xi jinping कि वो अपने लॉयलिस्ट्स जो हैं उनको मजबूत करें, उनको पार्टी में जगह दें, उनको प्रमोट करें, ताकि उनकी सत्ता के ऊपर कोई आंच ना आए। और कल जब वो तीसरी टर्म के लिए तैयार हों, जैसा कि उन्होंने 2018 में, 2018 से पहले ऐसा था कि अगर आप पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं, और ऐसा माना जाता है कि अगर आप Communist Party of China के जनरल सेक्रेटरी हैं तो आप देश के President भी हैं, उसमें कोई अंतर नहीं है। तो 2018 में 18 तक दरअसल ये था कि आप सिर्फ दो term as a president serve कर सकते हैं, लेकिन इसको भी अबॉलिश कर दिया गया और अब Xi jinping चाहें तो पूरी उम्र सत्ता में रह सकते हैं। अभी फिलहाल वो तीसरी टर्म के लिए प्रयास कर रहे हैं, तो जितने ज़्यादा उनके loyalist Communist Party of China में होंगे उतने ज़्यादा उनके चांसेस बढ़ जाते हैं कि वो एक तीसरी टर्म के लिए वापस आ जाएं और, और ज़्यादा आधिपत्य China पर कर सकें। तो ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि China का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर काम कैसे करता है। इसमें वही सारी चीज़ें हैं, अप्रत्यक्ष चुनाव जो हायर लेवल पर होते हैं कि आप आपने पॉलिट ब्यूरो चुन लिया, polit bureau polit bureau standing committee को चुनेगा, वो जनरल सेक्रेटरी चुनेंगी, फिर उससे नीचे के क्रम में जो जो लोग होंगे वो ये क्रम है। इसके अलावा जो कुछ बातें छूट गई थी, जैसे क्या कोई भी व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है, क्या अडल्ट फ्रेंचाइज है, क्या सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार China में एग्जिस्ट करता है? बिल्कुल करता है, लेकिन भारत के तरीके से नहीं करता है। वहां हर कोई व्यक्ति वोट दे सकता है, लेकिन आप वोट किन्हें देंगे, आप वोट किन्हें देंगे, इस बात की भी तो स्वतंत्रता ये निर्धारित करती है कि क्या वाकई आप अपने उस राइट को एक्सरसाइज कर पा रहे हैं। अगर आपके पास ऑप्शन लिमिटेड है कि आप इसी व्यक्ति को वोट कर सकते हैं, तो आपने वोट किया ना किया उस बात से क्या फर्क है। तो वही चीज़ है कि Communist Party को ही वोट कर सकते हैं और आपके पास यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज या सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है। इसके अलावा राइट टू वोट सबको है, लेकिन जो Communist Party, अगर मान लीजिए आपने वोट कर दिया किसी कैंडिडेट के लिए और वो कैंडिडेट कल को आपकी विचारधारा के अकॉर्डिंग नहीं चल रहा है, बेसिकली इसके लिए राइट टू रिकॉल China में रखा गया है कि आप अपने उस मेंबर को, उस कैंडिडेट को, उस सेलेक्टेड या इलेक्टेड कैंडिडेट को वापस बुला सकते हैं जो आपकी नीतियों के अनुसार कार्य नहीं कर रहा है। तो राइट टू रिकॉल China में है। यहाँ पर China का लोकतंत्र भारत के लोकतंत्र से अच्छा आप कह सकते हैं, लेकिन विश्व ऐसा नहीं मानता है। विश्व ये कहता है कि China सबसे कम लोकतांत्रिक है एशिया पैसिफिक में। इसके अलावा नेशनल पीपल्स Congress है 2924, उनतीस सौ चौबीस मेंबर्स इसमें होते हैं जो China की पॉलिसीज़ और अन्य जो मुद्दे हैं वो डिस्कस करते हैं। इसमें बहुत सारे सुझाव लेके आए जाते हैं ग्रामीण स्तर से, विलेज लेवल से और उसके ऊपर वाले जो टाउन और काउंटी लेवल है वहाँ से। तो वहाँ से जितने भी सुझाव आते हैं उन सबको यहाँ डिस्कस किया जाता है। पिछले बार जब मीटिंग हुई थी तो 42 रेजोल्यूशंस यहाँ पर पास किए गए थे और लागू कर दिए गए थे। बहुत सारे सुझाव आते हैं, चार पाँच हज़ार इस तरीके से जो प्रस्ताव होते हैं वो आते हैं। फिर बहुत कम दस बीस पंद्रह और मैक्सिमम पचास तक इनको लागू कर दिया जाता है। ये China के फ्रेमवर्क हैं, जैसे China काम करता है, जो मैंने आपको पहले कहा कि ये ये स्तर China में होते हैं। तो जनरल सेक्रेटरी सबसे ऊपर होते हैं जो Xi jinping फिलहाल हैं। इसके अलावा पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी होती है जिसमें सेवन टू नाइन मेंबर्स होते हैं। पॉलिट ब्यूरो में ट्वेंटी फाइव मेंबर्स होते हैं। सेंट्रल कमेटी में करीब तीन सौ मेंबर होते हैं। Communist Party National Congress में करीब, जितना मैंने आपको कहा जितने इस बार इन्वाइटीज हैं, आप मान लीजिए रफली छब्बीस सौ इतने मेंबर्स होते हैं। इसके अलावा एक डिसिप्लिन कमेटी होती है जो इन सबको नियंत्रित करने का काम करती है और ऐसा कहा जाता है कि Xi jinping ने इस कमेटी का इस्तेमाल करके अपने जो पॉलिटिकल प्रेशर था या अपना जो पॉलिटिकल कद था उसको बढ़ाया, क्योंकि हर चुने हुए नेता को या इलेक्टेड या सेलेक्टेड आप जो कहें, उसको ये डर रहता है कि डिसिप्लिन कमेटी आपके ऊपर एक्शन कर सकती है। और एक्शन किस लिए कर सकती है कि आप Communist Party के विचारों पर, Communist Party की विचारधारा पर नहीं चल रहे हैं और देश को उस तरीके से आगे नहीं बढ़ा रहे हैं जैसा Communist Party of China चाहती है। ये बहुत सब्जेक्टिव मामला दरअसल होता है कि आप किसी को किस स्तर पर मानेंगे कि वो पार्टी की विचारधारा को नहीं मानता है। अब China में जो रवायत है वो ये है कि Xi jinping का कथन ही उनका शासन है, तो वो जो कहेंगे और वो जो नहीं माना जाएगा वो डिसिप्लिन कमेटी आपके खिलाफ एक्शन करेगी। और ऐसा किया गया जब 2013 में वो इलेक्ट हुए एज अ President, उसके बाद उन्होंने डिसिप्लिन कमेटी का बहुत यूज़ किया और जो अभी उनके प्रीमियर हैं या जिनको प्राइम मिनिस्टर आप बोल सकते हैं, li kekiyang नाम है उनका, li kekiyang. तो li kekiyang भी इसी डर से खामोश हैं क्योंकि वो लिबरल कहे जाते हैं और वो जो पुराने उनके President थे हु जिंताओ, जो 2003 से 13 तक President रहे थे, हु जिंताओ के समर्थक गुट के माने जाते हैं। तो Xi jinping को ये भय था कि कहीं उनकी सरकार में और उनके दल में कहीं अगर कोई फ्रैक्शन बने तो उनके लिए खतरा हो सकता है। तो फ्रैक्शन न बनने देने के लिए उन्होंने डिसिप्लिन कमेटी का बहुत यूज किया। तो अब आप समझ गए होंगे कि National Congress क्यों अहम हो जाती है, क्योंकि National Congress स्टैंडिंग कमेटी बनाएगी, सेंट्रल कमेटी बनाएगी, सेंट्रल कमेटी पॉलिट ब्यूरो बनाएगी। तो अगर National Congress में उनके लॉयलिस्ट नहीं है और सेंट्रल कमेटी में जिनको अभी प्रमोट किया जाएगा, China में एक पॉलिसी है, पॉलिसी नहीं है दरअसल, जो रिटायरमेंट एज है, कौन रिटायर होगा, कौन कमेटी में प्रमोट होगा, उसके लिए आप ये याद रख सकते हैं सेवन अप एट डाउन।
ये पॉलिसी उनकी काम करती है सेंट्रल कमेटी जिस आधार पर पॉलिट ब्यूरो में लोगों को भेजती है और निकालती है, सेवन अप एट डाउन, यानी कि सात लोग प्रमोट, आठ लोग बाहर, आठ लोग रिटायर। तो ये पॉलिसी है। अब उसमें से कौन आठ बाहर जाएंगे और कौन सात प्रमोट होंगे, ये डिसाइड करने के लिए बहुत अहम रोल रहेगा National Congress का। और अगर उसमें शी के बहुत ज़्यादा लॉयलिस्ट्स हैं तो निश्चित तौर पर वो और ज़्यादा अथॉरिटेटिव होकर के, और ज़्यादा कॉन्फिडेंट होकर के, और इस भय से मुक्त होकर के कि उनके फ्रैक्शन कोई कर सकता है पार्टी में, वो अपना राज करेंगे निश्चिंत होकर के। अब जैसा मैंने आपको कहा, ये Communist Party of China का एक स्ट्रक्चर है कि उसमें एक President होगा जो Communist Party of China का जनरल सेक्रेटरी भी होगा। इसके अलावा वो अन्य भी पोजीशंस होल्ड करता, वो सुप्रीम होता है मिलिट्री का, इसके अलावा फॉरेन अफेयर्स का, और President जो होता है वो प्रीमियर का चुनाव करता है जिसको प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं। तो li kekiyang फिलहाल ही सिक्सटी सेवन ईयर्स ओल्ड, और ऐसा माना जा रहा है कि वो जल्दी ही रिटायर होने वाले हैं। उन्होंने खुद भी इस बात की हामी एक बार भरी थी, पब्लिकली भरी थी कि वो इस बार रिटायर हो जाएंगे। और इसके अलावा जो li kekiyang हैं वो सिविल सर्विसेज और सरकार के एक तरीके से मुखिया हैं, यानी कि वो जो सात मेंबर्स जो मैंने आपको कहा पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमेटी में होते हैं, उनके एक तरीके से सुपीरियर के तौर पर काम करते हैं। अब डिफरेंस क्या है China में और india में, या कहें कि बाकी जो देश बचते हैं वहाँ के लोकतंत्र में और भारत के लोकतंत्र में। लेजिस्लेटिव अगर कहें तो कमोबेश उनका अपने तरीके का सिस्टम, जैसे मैंने आपको डिस्क्राइब किया, वो सिस्टम वहाँ पर काम करता है। एग्जीक्यूटिव, वहाँ जो लोग हैं, जो सरकारी तंत्र है, वो हालांकि इलेक्टेड नहीं होते हैं, सेलेक्टेड होते हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो लेजिस्लेटिव और Communist Party of China के इशारों पर ही काम करते हैं। जुडिशरी कहने को इंडिपेंडेंट भर है, क्योंकि वो सिविल और जो क्रिमिनल मामले हैं उनमें पूरा हक रखती है कोई आदेश देने का या उसके फैसले करने का, लेकिन भारत की तरह ना तो वो कानून का इंटरप्रिटेशन कर सकती है और ना ही सरकार को कोई सलाह वो दे सकती है और ना ही पॉलिसीज में किसी प्रकार का इंटरफेरेंस जुडिशरी का होता है। मिलिट्री का सुप्रीम कमांडर जो होता है वो President, जैसे मैंने आपको कहा, वो होता है। एक समय में जब 1976 में माओ जेडोंग की मृत्यु हुई, जिसे माओ त्से-तुंग हम जानते हैं, उनके पास ये तीनों पद थे और वो काफ़ी पावरफुल व्यक्ति थे। लेकिन जब उनके पास तीनों पद थे और उन्होंने करीब 33 साल तक शासन किया था, तो ऐसा कहा गया कि एक व्यक्ति के पास तीनों पद होना अपने आप में बहुत खतरनाक है, क्योंकि कोई व्यक्ति कितना अथॉरिटेरियन हो सकता है इस बात पर निर्धारित करेगा कि उसके पास पद कितने हैं। तो इतने लंबे समय तक राज करने के बाद लगा कि ये पद अलग-अलग व्यक्तियों के पास होने चाहिए, लेकिन धीरे-धीरे परंपरा ये बन गई कि एक व्यक्ति तीन पद, फिर तीन पद और तीन व्यक्ति। लेकिन अगर कोई सरकार में पावरफुल है, अगर कोई general secretary of Communist Party of China है, वो President है, तो वो कहीं ना कहीं से अपने लॉयलिस्ट्स के थ्रू या डायरेक्टली उस पर कंट्रोल करने की शक्ति रखता है। और अभी Xi jinping यही कर रहे हैं कि वो एक तरीके से गैर आधिकारिक आप उसको बोले कि वो मिलिट्री के अनऑथराइज्ड हेड के तौर पर भी काम करते हैं। शी की नीतियां देखते हैं, क्योंकि भारत दरअसल पिछले कुछ साल में, और अभी आपने जैसा देखा कि जैसे ताइवान के साथ China के इश्यूज हो गए, उसके बाद भारत के साथ लगातार चल ही रहे हैं, जो बी आर आई प्रोजेक्ट्स हैं उसको लेकर के लोग काफ़ी खफा हैं, जो China की डेट पॉलिसी है उसको लेकर के वैश्विक मीडिया में बहुत कुछ लिखा जाता रहा, अलग-अलग नेताओं के बयान आते रहे, वैश्विक नेताओं के बयान आते रहे। तो दरअसल शी की पॉलिसीज क्या हैं और शी ने कैसे China को स्ट्रॉन्ग किया और बाद में कैसे हो सकता है शायद उसके डाउनफॉल का कारण बने, क्योंकि फिलहाल China 17 ट्रिलियन की इकोनॉमी है और एक समय था जब भारत सेवेंटीज़ का वो दौर था जब भारत और China लगभग सेम थे, लेकिन भारत 3 ट्रिलियन पर अभी फिलहाल खड़ा हुआ है। तो China ने अपने पैसे से कैसे डेट पॉलिसी से अपना लोगों को गुलाम बनाना शुरू किया, एक तरीके से अनऑथराइज्ड कॉलोनाइजेशन जिसको हम बोल सकते हैं, जैसे श्रीलंका की जो हालत हुई या पाकिस्तान में जिस तरीके से इन्वेस्टमेंट हुआ और डिस्प्यूटेड एरिया में किस तरीके से इंफ्रा डेवलपमेंट किया गया, उस बात को लेकर शी की काफ़ी आलोचनाएं होती हैं। इसके अलावा विश्व ने अलग-अलग फ्रंट्स तैयार किए कि China ने जो लोन्स दिए हैं लोगों को या देशों को, माफ़ कीजिए, उससे कैसे उन्हें बाहर निकाला जाए और कैसे उनका बचाव किया जाए और एक नए रूप में उनका विकास किया जाए। जीरो टॉलरेंस कोविड पर इनकी नीति रही कि कोविड का स्प्रेड हमें रोकना है। हालांकि जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं वो तो ये भी कहती हैं कि कोविड एक तरीके से China का उत्पाद है, जो बायो उत्पाद जिसको कहते हैं, बायो वेपन जिसको बोलते हैं, वो चीन के यहाँ से आया था, लेकिन वो इसको डिनाई करते रहे हैं कंसिस्टेंटली और वो खुद कहते हैं कि हम कोविड से बहुत परेशान हुए, हताहत हुए और हमारी जीरो टॉलरेंस की नीति उस पर है। इसके अलावा उनका जो अपने विरोधी हैं, जैसे मैंने आपको पहले कहा, उनको दबाने के लिए, उनको नीचे बैठाने के लिए या उनको सिस्टम से बाहर करने के लिए अपने लॉयलिस्ट्स के थ्रू उनकी नीतियां लगातार जारी रही हैं। कहा यह जाता है कि Xi jinping का अभी उत्तराधिकारी नहीं है, तो वो li kekiyang की अनुपस्थिति में अभी जैसा वो सरकार से बाहर चले जाएंगे, उनका कोई अधिकारी नहीं बचता है, तो वो एक ऑब्वियस चॉइस के तौर पर दुनिया के सामने आते हैं, Communist Party of China के सामने आते हैं।
बिग बॉस वाला वो रुख रखते हैं कि मैं अगर जनरल सेक्रेटरी हूँ Communist Party of China का तो मैं सरकार को भी कंट्रोल करूँगा, मैं मिलिट्री भी करूँगा, मैं फॉरेन अफेयर्स भी करूँगा और एक तरीके से मैं पूरा आधिपत्य बना के सरकार के ऊपर रखूँगा। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की जो उनकी नीति थी उसका बेहद खामियाजा शायद China को भविष्य में भुगतना पड़े, क्योंकि पूरा विश्व एक तरीके से संगठित हुआ है China के खिलाफ पिछले एक साल में। जो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कॉरपोरेशंस हैं, जैसा हमने देखा जो ग्रुप्स हैं पूरे विश्व में, वो एक साथ आने शुरू हो गए हैं। विकास हालांकि China ने किया इन सालों में, कोई शक नहीं उस बात में, लेकिन अपने पैसे का, अपने धन का जिस प्रकार उन्होंने प्रयोग किया वो शायद नीतिगत तरीके से सही हो सकता है, लेकिन नैतिक तौर पर सही नहीं था। अभी फिलहाल ये मजबूत हैं, पॉलिट ब्यूरो में भी मजबूत हैं, इनके लॉयलिस्ट्स भी हैं, लॉयलिस्ट्स भी हैं, माफ कीजिएगा। अब जो National Congress है वो डिसाइड करेगी कि शी का भविष्य क्या होने वाला है। क्या शी इतने ही सत्तावादी बने रहेंगे या उनको पॉलिट ब्यूरो में अपने लॉयलिस्ट्स के बाहर होने के बाद डाउनफॉल देखना पड़ेगा। अब आज का क्वेश्चन देखेंगे। आप इस क्वेश्चन को घर पे प्रैक्टिस कर सकते हैं, लिख के देख सकते हैं और इवेल्युएट कर सकते हैं कि आपने इस सेशन की मदद से, प्लस आप जो अपनी रीडिंग्स हैं या अन्य एडिटोरियल एनालिसिस आप देखते हैं उसके थ्रू आप कितना ज़्यादा इसमें इन्हांसमेंट कर सकते हैं। तो सवाल है कि Xi jinping के कार्यकाल के आलोक में चीन के वैश्विक उत्थान पर चर्चा करें। आप उसमें हमारे इस डिस्कशन से भी कुछ पॉइंट्स ले सकते हैं, मसलन के जो China में उनका उत्थान था वो कैसे हुआ, उनका व्यक्तिगत उत्थान कैसे हुआ और उसके बाद उन्होंने China की नीतियों को कैसे प्रभावित किया, उस पर आप एक डिस्कशन कर सकते हैं इसमें। इसके अलावा आपके जो विचार हैं इस सेशन को लेकर के और हमारे अन्य जो प्रोग्राम्स हैं उनको लेकर के हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आपसे मुलाकात होगी कल फिर एक और In Depth में, तब तक के लिए धन्यवाद।